Hello friends, welcome to nursing study. आज की वीडियो में हम बात करेंगे NSAIDs के बारे में। तो जैसे कि अगर आप सेकेंड ईयर में हैं या थर्ड ईयर में हैं तो आप medical surgical nursing as a subject आप पढ़ेंगे तो उसमें जो है डिजीज़ कंडीशंस होती हैं सभी, और उसमें जो मेडिकेशन दी जाती है काफ़ी डिजीज़ में जो है NSAIDs दी जाती हैं। तो NSAIDs क्या होते हैं, ठीक है, सबसे पहले तो हम ये जानेंगे NSAIDs होते क्या हैं और इनका काम क्या होता है। तो NSAID की फुल फॉर्म होती है non steroidal anti inflammatory drugs. तो जैसे कि नाम है इसका एंटी इन्फ्लामेटरी ड्रग्स, यानी कि ये क्या है, इन्फ्लामेशन के अगेंस्ट वर्क कर रही है, यानी कि ये इन्फ्लामेशन को रोकती हैं। तो कुछ एक नसे स्टीरॉइड्स हैं जो एंटी इन्फ्लामेटरी का काम करती हैं। तो इसकी डेफिनेशन में दिया हुआ है NSAIDs are the drug that reduce inflammation. तो NSAIDs क्या है, कुछ ऐसी ड्रग्स हैं, कुछ ऐसी मेडिकेशंस हैं जो इन्फ्लामेशन को कम करती हैं। Pain and fever by inhibiting the synthesis of pain को, फीवर को कम करती हैं। कैसे कम करेंगी? जो बॉडी में सिंथेसिस हो रही है प्रोस्टेग्लैंडिन और उससे रिलेटेड जो कंपाउंड हैं वो ज़्यादा अमाउंट में सिंथेसिस हो रहे हैं, प्रोडक्शन हो रही है उसकी ज़्यादा, जिसकी वजह से क्या है इन्फ्लामेशन हो रही है, पेशेंट को पेन हो रहा है, फीवर हो रहा है, उसको NSAIDs जो है वो कम करते हैं। ठीक है, NSAID inhibits the cyclooxygenases one और टू और बोथ एंजाइम्स, यानी कि NSAIDs क्या करता है, इनहिबिट करता है, यानी कि रोकता है। ये जो साइक्लोऑक्सीजनेसिस हैं ये क्या है, एंजाइम्स हैं, तो इनकी प्रोडक्शन को वो कम कर देता है। उसके बाद आता है NSAIDs have the three major actions. इसके तीन मेन इंपॉर्टेंट काम होते हैं, क्या क्या है, analgesic, antipyretic and anti inflammatory. ठीक है, यानी कि एनाल्गेसिक यानी कि ये पेन में अगर पेशेंट को पेन हो रहा है, इन्फ्लेमेशन हो रही है तो पेन भी होगा, तो NSAID क्या करेगी, उसको पेन को कम करेगी। एंटीपायरेटिक इन्फ्लेमेशन होगी तो हमारी बॉडी क्या करेगी, उस इन्फेक्शन के अगेंस्ट काम करेगी, जिसकी वजह से क्या होगा, पेशेंट को फीवर भी आ सकता है, तो उसके फीवर को भी कम करेगी। और एंटी इन्फ्लामेटरी, और अगर इन्फ्लामेशन हो रही है तो इन्फ्लामेशन को भी कम करेगी। अब यहाँ पर यूजेस आ जाते हैं, तो कहाँ कहाँ पर NSAIDs जो हैं वो यूज़ की जाती हैं। तो सबसे पहले इसमें आ जाता है पोस्ट ऑपरेटिव पेन, यानी कि मान लो पेशेंट की सर्जरी होनी है, उससे पहले अगर पेशेंट को पेन हो रहा है तो भी दी जा सकती है। और जब सर्जरी हो चुकी है और सर्जरी के बाद तो ऑब्वियसली सर्जरी हुई है पेशेंट की तो पेन तो होगा ही, तो उसके बाद भी उसको NSAID दी जाती है। मेंस्ट्रुएशन पेन में भी दी जाती है और न्यूरेगिया या फिर मलेजिया में भी पेशेंट को NSAIDs दी जाती हैं। हेडेक हो बैकएक हो या फिर पायरेक्सिया यानी कि फीवर हो, ओस्टियोआर्थराइटिस यानी कि जॉइंट्स में पेन, रेनोमाइटेड अर्थराइटिस भी सेम ही है और एंटी प्लेटलेट्स। तो इन सभी चीज़ों में क्या है, NSAID जो है वो पेशेंट्स को दी जाती हैं। तो बेसिकली मेन मेजर काम क्या है NSAIDs का, एनाल्जेसिक, एंटीपायरेटिक और एंटी इन्फ्लामेटरी। तो जब भी पेशेंट्स में पेन हो, फीवर हो या फिर कहीं पर इन्फ्लामेशन हो रही हो तो पेशेंट को NSAIDs दी जाएंगी। तो नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे NSAIDs में कौन कौन सी मेडिसिन्स आती हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही। आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। Thank you for watching.